झारखंड बचाओ मोर्चा का राज्य स्तरीय सम्मेलन कार्निवल बैंकेट हॉल डीबाडी रांची में हुआ। इसमें हजारों की संख्या में राज्य के सभी जिलों से झारखंड बचाओ मोर्चा के वरीय नेता एवं कार्यकर्तागण उपस्थित हुए। झारखंड बचाओ मोर्चा के केंद्रीय मुख्य संयोजक सह विधायक लोबिन हेम्ब्रोम मुख्य रूप से कार्यक्रम में भाग लिए तथा झारखंड को एक नई दिशा देने के लिए झारखंड बचाओ मोर्चा के नेताओं एवं कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। सरकार से नाराज चल रहे लोबिन बीच बीच में सरकार को आईना दिखाने का काम करते रहे। जल जंगल जमीन की रट सरकार में यहाँ के लोगों की जमीन सुरक्षित नहीं। सीएनटी और एसपीटी एक्ट में होने के बावजूद भी मूलवासियों और आदिवासियों की जमीन धड़ल्ले से बेची जा रही है। अलग राज्य होने का जो गुरुजी का सपना था वो पूरा होता नहीं दिख रहा है। रोजगार की बात करें तो यहाँ के युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है।
देखिए, ये झारखंड बचाओ मोर्चा जो हमने गैर राजनीतिक संगठन बनाया, इस राज्य की स्थिति परिस्थिति को देखते हुए हमको बनाना पड़ा, क्योंकि ये राज्य अलग हुआ यहाँ के लिए, आदिवासी यहाँ के मूलवासियों के लिए। लेकिन आज जो आदिवासी और मूलवासियों का जो हालात है, चाहे जल जंगल ज़मीन की बात हो, चाहे एक्ट की बात हो, सीएनटी एक्ट की बात हो, एसपीटी एक्ट की बात हो, और यहाँ के लोगों को एक्ट रहने के बावजूद यहाँ के लोगों का ज़मीन धड़ल्ले से बेचा जा रहा है, खरीदा जा रहा है और बहुत गलत तरीके से ज़मीन का खरीद बिक्री हो रहा है। जबकि यहाँ एक्ट एक्ट है, एक्ट रहने के बाद भी आज यहाँ के लोगों का ज़मीन नहीं बच पा रहा है और राज्य अलग होने के बाद ये तेईस साल गुजर गया तो होने वाला है, लेकिन अभी तक इसको आज चाहे मूलवासी की ज़मीन हो चाहे आदिवासी की ज़मीन हो, ये ज़मीन देख रहे हैं कि अब बचने वाला नहीं है और यहाँ के लोग उजड़ रहे हैं। और आज जो उम्मीद था लोगों को, जो भरोसा था, जो सपना था माननीय गुरु जी का, अलग झारखंड राज्य का क्या होना चाहिए, ये आज पूरा होते हुए नहीं नज़र आ रहा है। इसलिए हमने एक गैर राजनीतिक संगठन बनाया है और इसके मातहत हम सरकार को हम आईना दिखाते हैं और बीच बीच में आप, आप लोग देखे भी होंगे, लेकिन अभी तक उसका किसी भी तरह का कोई इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। ना यहाँ के नौजवानों को रोजगार मिला, ना यहाँ के नौजवानों को नौकरी मिली, अभी तक सरकार में कोई वैकेंसी भी नहीं निकला। तो आज बाहर।
झारखंड वासी के लिए जो तेईस वर्षों में राज निर्माण के बाद जो सपना देखा गया था झारखंड के दलित आदिवासी मूलवासी समाज के लिए, वो सपना जो राज निर्माण के बाद जो जहाँ था आज भी वहीं पड़ा हुआ है। और यह सम्मेलन आने वाले दिनों में झारखंड की राजनीति में और झारखंडी समाज के लिए दशा और दिशा निर्माण का गति देने का काम करेगा।